तिन सुत्रिय मांग को लेकर उतर परदेश मादमिक वित विहीं शिचक संगर्श मोर्चा ने मंगलवार को कारियाले जिला विद्याले नरीचक पर एक दिवसिय धरना दिया शिच्छकों ने कहा कि मादमिक वित्विहीं शिच्छकों और कर्मिचारियों को जीवकोपारजन माने दे दिया जाए वित्विहीं शिचकों की सिवा निमली बनाई जाए और शिचा निदेशक द्वारा शासन को प्रेशित प्रस्ताव का क्रियावन किया जाए अगर हमारी मांगों को सरकार द्वारा सकारात्मा गनिर्णे नहीं लिया जाता है तो मादमिक शिचक संग मोर्शा 20 नवंबर को विधान सभा का घराव करने के लिए बाद होगा जिसकी जिम्यदारी पर देश्य सरकार की होगी इस समद्ध में गोरख पुनी समदाता से बात करते हुए चंद्र भुशड मिश्र ने कहा हम उत्तर प्रदेश मादमिक वित्वहीन सिचक संग के बेविद घटक संजुक्त मोर्चा के तत्वावदार में जिलाविद्याले निरिक्षक कार्याले पर यह धर्ना रत है यह धर्ना हमारा पूरे प्रदेश में प्रतेग जिलाविद्यानिक्षक कार्याले पर चला है तीन सुत्रिय प्रमुख मांगों को लेकर जिसमें पहली मांग 2004 से जिसमांग को लेकर हम संगरशुरत है कि उत्तर प्रदेश के बादिमिक सिक्षा में 80% जोगदान देने बारे साथ 3 लाग से अधिक सिक्षक वित्रीन सिक्षकों और करमचारियों को सम्मान जलक जीवी को पारजन भर का मांदे सरकार दे दूसरी बांग यह है कि इन सिक्षक करमचारियों की प्रभावी सिवाने मावली बनाई जा और तीसरी बात है कि मान्यता 1986 से वित्विहिन मान्यता जो धारा 7 कोखो में असंगत धारा में प्रारम होई उस मान्यता की धारा को 7-4 में परिवरतित कर दिया जाए इन 3 मांगों को लेकर के हम आझ पूरे प्रदेश में धरणार तैं जिलाविधारी एक्षक करयारियों पर और अगर अग 19 नवंबर तक सरकार ने हमारी मांगों पर शकरात्मक निरने नहीं लिया तो 20 नवंबर को हम पूरे प्रदेश के वित्विहिन सिक्षा का विधान सभा का घेराओ करेंगे